नमस्कार दोस्तों, मैं सचिन सराठे आपके अपने चैनल guruganit class में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लेके आए हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है हमारे हमारी चैप्टर जो है चैप्टर फर्स्ट से ही लिए गए हैं, ये अध्याय एक के हैं और फर्स्ट चैप्टर जो है तुम्हारा उससे लिए गए हैं। हम एक एक क्वेश्चन को समझेंगे और हल करेंगे। देखिएगा हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, किसी पूर्णांक m के लिए प्रत्येक समपूर्णांक का रूप होगा। क्या बोल रहा है यहाँ पर, समपूर्णांक। अब समपूर्णांक कौन सी डिजिट रहती है, कौन सी संख्या रहती है जो दो से विभाज्य हो, वो सम में आती है। अगर हम यहाँ पर देखिए, अगर एक रखते हैं तो एक में क्या होगा, यहाँ एक आएगा, यहाँ दो हो जाएगा, यहाँ दो हो जाएगा, दो एकम दो गुणा और दो एकम दो और एक तीन हो जाएगा, तो अलग अलग आ रहा है। अगर हम यहाँ पे दो रखते हैं तो ये दो हो रहा है, ये कितना हो रहा है, तीन हो रहा है। एम की जगह हमको मान रखना है तो यहाँ कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा और यहाँ पर चार और एक पाँच हो जाएगा। अब उसने पूछा है कि समपूर्णांक, तो समपूर्णांक अब तीन रख के देखते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा तीन और यहाँ हो जाएगा तीन और एक चार, और यहाँ पर तीन अगर रखते हैं हम तो तीन दूनी छः और यहाँ पर रखते हैं तीन दूनी छः और एक सात हो रहा है। फिर अगर हम यहाँ पे चार रखते हैं तो चार हो जाएगा, चार और एक यहाँ पे पाँच हो जाएगा और यहाँ पर चार दूनी आठ हो जाएगा और यहाँ पर चार दूनी आठ और एक नौ हो जाएगा। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये तो विषम संख्याएं आ रही हैं हमारी, और इसने पूछा है हमसे समपूर्णांक, तो सम संख्याएं किस में आ रही हैं, इसमें, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इसमें क्या दिया है, किसी पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक का रूप होगा। अब इसने सम का पूछा था, इसमें विषम का पूछ लिया है, एम की जगह क्यू दिया है बस, तो हम क्यू में देखेंगे। तब अगर हम इसमें एक पुट करते हैं, मतलब क्यू की जगह एक रखते हैं तो यहाँ एक हो जाएगा, यहाँ पर दो हो जाएगा, यहाँ भी दो रहेगा और यहाँ दो और एक तीन हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर रखते हैं तो एक, यहाँ दो हो जाएगा, यहाँ दो ही रहेगा, यहाँ दो और एक तीन हो जाएगा। अब दो रखते हैं तो यहाँ पर दो हो जाएगा, यहाँ दो और एक तीन हो जाएगा, यहाँ पर क्यू की जगह पर रखना है दोस्तों, तो दो दूनी यहाँ पर चार हो जाएगा और यहाँ पर दो दूनी चार और एक पाँच हो जाएगा। अब तीन रख के देखते हैं तो यहाँ तो तीन हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन और एक चार हो जाएगा, यहाँ पर तीन दूनी छः हो जाएगा और यहाँ पर तीन दूनी छः और एक सात हो जाएगा। तो दोस्तों हमको यहाँ देखते ही पता चल रहा है, ये तो मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ।
आप माइंड में कैलकुलेशन करके भी कर सकते हैं इसको। किसी पूर्णांक के लिए यहाँ पे विषम पूर्णांक पूछा है तो ये तो सम आ रहा है, ये आ रहा है हमारा विषम, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा इसका आंसर। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है एन स्क्वायर माइनस वन एट से विभाज्य होगा यदि एन है, तो एन क्या होगा, हम एक एक रख के देखते हैं। हमारे पास इक्वेशन क्या है, एन स्क्वायर माइनस वन, इसमें हम कौन सी संख्या लेंगे, देखिए इसके ऑब्जेक्टिव है हमारे एक पूर्णांक, एक प्राकृत संख्या, एक विषम पूर्णांक और एक सम पूर्णांक। अब हम एक एक को इसमें रख के देखेंगे कि आठ से विभाज्य होगा यदि, अगर हम वन रखते हैं तो ये तो जीरो हो जाएगा, वन माइनस वन। टू रखते हैं तो टू टू जा, मतलब दो दूनी हो जाएगा चार माइनस एक, तीन हो जाएगा, ये दो रखने पे आया। अगर हम तीन रखते हैं यहाँ पे एन की वैल्यू तो तीन तिया नौ हो जाएगा, नौ माइनस एक इक्वल टू, तो ये तो हो सकती है। क्या रखा हमने, तीन रखने पर। अब देखिए चार रखते हैं, क्या चार में होता है, चार चौको सोलह, सोलह में से एक जाएगा, मतलब चार रखने पर चार चौको सोलह, सोलह में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, पंद्रह। अब पाँच रख के देखते हैं तो पचम पच्चीस, पच्चीस में से एक जाएगा तो ये जाएगा चौबीस। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये चौबीस भी आठ से डिवाइड है और आठ तो आठ से डिवाइड हो ही जाएगा, मतलब भाग हो जाएगा इसमें, आठ आठ से विभाज्य है और चौबीस भी आठ से विभाज्य, मतलब एक आया, एक आया हमारा तीन और एक आया पाँच। अगली बार क्या आएगा, सात, सात से रख के देखते हैं हम डायरेक्ट, तो सात से तीन हो जाएगा उनचास माइनस वन और ये कितना हो जाएगा अड़तालीस, तो ये भी आठ से, ये भी आठ से विभाज्य है, आठ छः अड़तालीस, ये भी आठ से जा रहा है, ये भी आठ से जा रहा है, तो हमारी यहीं कौन सी संख्या है, तीन पाँच सात, और तीन पाँच सात कैसी संख्याएं होती हैं हमारी, विषम। तब हम कह सकते हैं कि ये कैसा है, एक विषम पूर्णांक है। क्लियर है दोस्तों यहाँ पर। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, जरा अगले क्वेश्चन को ध्यान देना। इसने क्या बोला है, एच सी एफ इसका के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तब एम का मान होगा। अब हमको एम का मान निकालना है, इसमें क्या होगा, इसने एच सी एफ दिया है, इसका एच सी एफ इसके मान के बराबर है, तब हम देखते हैं। चलिए दोस्तों तो हम इसको भी कैलकुलेट करते हैं। क्या है हमारा एच सी एफ कहा है उसने, एक तो कितने का कहा है हमारा पैंसठ का और एक सौ सत्रह का। अगर हम इसका एल सी एम निकालते हैं तो कितना आता है, फाइव से जाएगा और थर्टीन से जाएगा, तेरह पना पैंसठ। और इधर ये कित-, किस किस से जाएगा, दो बार तो तीन से जाएगा और फिर थर्टीन से जाएगा।
तीन तिया नौ और तेरह नम्मा एक सौ सत्रह। तब इसका हम एच सी एफ देखेंगे दोस्तों। एच सी एफ हमारा कितना आ गया, एच सी एफ आ जाएगा हमारा, जो डिजिट दोनों में मिलती है वो एच सी एफ होता है, तो ये थर्टीन आ गया हमारा एच सी एफ। अब उसने हमसे कहा है कि एम की वैल्यू निकालना है, कब निकालना है, पैंसठ minus M minus one one seven equal to इस, ये क्या है, एच सी एफ है इसका, तो एच सी एफ दिया है तेरह। अब इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं। ये इधर माइनस का है एक सौ सत्रह, उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। इक्वल के साइन के अगर कोई डिजिट इधर आ रही है या उधर जा रही है तो साइन चेंज हो जाता है, तो ये माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा। यहाँ देखते हैं sixty five M equal to, अब ये दोनों प्लस हो जाएंगे, सात तीन दस और यहाँ पे एक सौ तीस। अब देखो दोस्तों हमको एम की वैल्यू निकालनी है, तो ये हमारा एक सौ तीस पैंसठ इधर है, मल्टीप्लाई में उधर जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा। बस इसको डिवाइड कर देते हैं तो हमारी डिजिट आ जाती है, जो आंसर है हमारा वो आ जाएगा। इसको काटते हैं, तेरह पना पैंसठ, थर्टीन से काट रहा हूँ, तेरह धमको एक सौ तीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तो हमारा आंसर कितना आ गया दो। तो हमारा इसके लिए आंसर होगा दोस्तों टू। अब अगला देखते हैं दोस्तों क्या है क्वेश्चन, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः पाँच एवं आठ शेषफल बचते हैं, निम्न है, इनमें से संख्या है। अब दोस्तों ज़रा मैं इसको इरेज कर देता हूँ क्योंकि इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए कैसे किया है इसका। ठीक है, मैं इरेज कर रहा हूँ इसको कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः पाँच और आठ शेषफल रहे। मतलब कि हमारा हो जाएगा सत्तर माइनस पाँच, क्रमशः कहा है मतलब जो पहले आई है उसमें से पहले वाला माइनस करेंगे और एक सौ पच्चीस बाद में आया तो उसमें से बाद वाला माइनस करेंगे, तो ये हमारा हो जाएगा सिक्सटी फाइव। और दूसरा क्या है हमारा एक सौ पच्चीस है, तो एक सौ पच्चीस में भी आठ माइनस कर देंगे हम, तो एक सौ पच्चीस में से आठ जाएंगे तो यहाँ भी 117 ही बचेगा। दोस्तों इसने क्या कहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे 70 और 125 को विभाज्य करने पर क्रमशः 5 और 8 शेषफल बचते हैं। तो इसके लिए शेषफल बचने के लिए तो हमने ये एक याद कर लिया। अब ये हमसे पूछ रहा है बड़ी से बड़ी संख्या, मतलब कि हम एच सी एफ निकाल देंगे इसका। तो एच सी एफ हम यूक्लिड से निकाल देंगे तो बड़ा इजी बन जाएगा। 65, इन दोनों में से जो बड़ी कौन सी है, 117। अब 117 पे क्या करेंगे हम, इससे डिवाइड कर देंगे तो कितनी बार जाएगा भाग, एक बार जाएगा। यहाँ पे बच जाएगा हमारा कितना, 2 और 5 52। अभी देखिएगा यहाँ पे रिमाइंडर मतलब शेषफल 0 आया क्या, नहीं आया। नहीं आया तो अब इससे ही इस 65 में डिवाइड कर देंगे। ये यूक्लिड थ्योरम है दोस्तों, उससे कर रहा हूँ मैं। तब ये इससे जा रहा है क्या, नहीं जा रहा है। फिर एक बार भाग देंगे इसमें तो यहाँ पे 3 बच जाएगा और यहाँ पर 1, 13। अभी भी शेषफल 0 नहीं आया। जब तक 0 नहीं आया तब तक हमको करते रहना है। अब फिर इसके, इससे हम इसमें डिवाइड कर देंगे तो कितनी बार जाएगा, 4 बार, तेरह चौको बावन। अब हमारा शेषफल 0 आ गया। तो 0 आने पर दोस्तों, शेषफल 0 आने पर अंतिम भाजक जो रहता है वही हमारा एच सी एफ होता है। तो वो संख्या हमको मिल गई 13, तो ये 13 वाली संख्या पे हम लगा देंगे दोस्तों। हाँ दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें, और जिनने लाइक नहीं किया वो भी लाइक करें, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस दोस्तों ये हमारा छठवां क्वेश्चन है, 5 हो गए। छठवें में है, यदि दो धनात्मक पूर्णांक ए एवं बी निम्न रूप में लिखे हों, इस रूप में लिखे हैं ये और ये, ए इक्वल टू एक्स की घात तीन बाय वर्ग और B equal to X Y की घात तीन, जहाँ एक्स एवं वाई अभाज्य संख्याएं हैं तब एच सी एफ होगा, मतलब ए बी का एच सी एफ, ये ब्रैकेट के अंदर लिखा है, मतलब इसका एच सी एफ निकालना है हमें। तो दोस्तों एच सी एफ क्या होता है हमारा, जो दोनों में कॉमन हो। जैसे हम ये ए, ए को लेके चल रहे हैं, ए का मतलब क्या हो गया, ए इक्वल टू कितना दिया है हमारा एक्स क्यूब, मतलब x into x into x into y into y, यही हुआ ना। एक्स के ऊपर 3 की घात है तो 3 बार लिखा, वाई के ऊपर 2 की घात है तो 2, और दूसरी संख्या हमको दी है बी, बी बराबर क्या दिया है, एक्स तो एक ही है, एक पावर है और वाई तीन बार है, मतलब y into y into y. अब दोस्तों इसमें देखेंगे कि हम जो दोनों में कॉमन होगा वो हमारा एच सी एफ होगा। H C F find out करना है तो देखो एक्स यहाँ पे दोनों में कॉमन है और क्या क्या कॉमन है, तो अब हमारा क्या हो जाएगा, एक्स एक बार आया और वाई दो बार आई, मतलब वाई इंटू वाई, तो क्या हो जाएगा, एक्स तो एक ही बार है, वाई दो बार है, तो वाई में वाई का मल्टीप्लाई होगा तो वाई स्क्वायर। अब ये हम देखते हैं कहाँ मिल रहा है हमको, ये वाला, ये आंसर हमारा सही हो जाएगा बी वाला। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, यदि दो धनात्मक पूर्णांक p और q निम्न की तरह व्यक्त किए जाएं, मतलब p equal to A B square दिया है एवं q A Q B, जहां a और b अभाज्य संख्या है तब एल सी एम होगा। अभी दोस्तों हमने क्या निकाला है, एच सी एफ, अब पूछ रहा है वो एल सी एम, तो हमारी p क्या है, p equal to A B square और q equal to क्या हो गया हमारा, ए क्यू बी। देखो दोस्तों अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, A into B into B, ये ऊपर वाले का हो गया तो नीचे वाले का A into A into A into B. अब इसमें क्या रहता है, एच सी एफ में तो हमने सिर्फ जो कॉमन आया था दोनों में बस वो लिया, इसमें कॉमन वाले को तो एक बार लेना ही है, बाकी बगैर कॉमन वाले को भी लेना है, तो ये इन दोनों का पेयर बन गया और बाकी जो बच रहा है वो भी लिखना है। तो देखो एक ए तो ये हो गया ए, बाकी दो ए बच रही हैं तो उनको भी लेना है हमको, और एक बी, एक बी ये जो दोनों में कॉमन है वो ले लिया, और एक बी ये बच रहा है वो, तो ए कितना हो गया हमारा तीन बार और बी दो बार, तब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, A Q B square L C M के लिए। तो इसमें है कहीं, ये रहा दोस्तों हमारा सी वाला, ये आंसर हमारा इसके लिए हो जाएगा एल सी एम के लिए, और ये वाला एच सी एफ के लिए। अब है दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन, इसने क्या कहा है कि एक अशून्य परिमेय संख्या है, अशून्य मतलब जिसमें शून्य ना हो, परिमेय संख्या एवं एक अपरिमेय संख्या। देखिएगा दोस्तों, एक परिमेय संख्या है और एक अपरिमेय संख्या है का गुणनफल होगा, क्या होता है, सदैव अपरिमेय संख्या। तो दोस्तों परिमेय संख्या के साथ अपरिमेय संख्या प्लस हो, माइनस हो, मल्टीप्लाई हो या डिवाइड में हो, हमेशा वो अपरिमेय संख्या होती है। हमेशा क्या होती है, अपरिमेय संख्या होती है।
हमेशा अपरिमेय संख्या होती है। मैंने अपरिमेय संख्या है लिखा है तो हमेशा अपरिमेय संख्या है, ये वाली सदैव अपरिमेय संख्या है। अब हमारा क्वेश्चन अगला है दोस्तों, वह छोटी से छोटी संख्या जो एक से दस की सभी संख्याओं दोनों को सम्मिलित करते हुए से विभाज्य है, मतलब इनको भी सम्मिलित करना है, एक और दस को से विभाज्य है। अब किससे विभाज्य है दोस्तों, इसके लिए हमको सॉल्व करके देखना पड़ेगा। यहाँ पर हम एक से दस तक की संख्याओं का एलसीएम निकालेंगे, उसके लिए हमको बोर्ड पे थोड़ी जगह करना पड़ेगा। हाँ तो दोस्तों, एक से दस की सभी संख्याओं जो दोनों को सम्मिलित करते हुए से विभाज्य हैं, वह छोटी से छोटी संख्या, छोटी से छोटी संख्या के लिए हम एलसीएम निकालेंगे। किसका? एक से दस तक की संख्याओं का। तो निकालते हैं एलसीएम। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। तो दोस्तों जब इनका हम एलसीएम निकालेंगे दो से, तो एक तो ये रह गई, दो तीन दो पाँच तीन सात चार नौ और पाँच। अब फिर दो से निकालेंगे तो वन आना चाहिए दोस्तों सब में। ये दो से डिवाइड नहीं है वो सेम की सेम आ जाएंगी, बाकी की कटती जाएंगी दो से। दो एकम दो, पाँच नहीं कटेगा तो वैसा का वैसा, तीन नहीं कटेगा, सात भी नहीं कटेगा, चार कटेगा, दो दूनी चार, नौ नहीं कटेगा, पाँच नहीं कटेगा। अब इसके बाद क्या आएगा दोस्तों हमारा, फिर दो से, दो है जब तक दो से कटेगा। ये तीन बार दो से कटा है, दो बार तीन से और पाँच से और सात से। अब हम इसका सबका गुणा कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब इस इसका करेंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, इसका करेंगे तो तीन तिया नौ गुणित पाँच गुणित सात, ये आ जाएगा। अब इसका हम आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास संख्या आ जाएगी। क्या संख्या आ रही है दोस्तों, यहाँ से पहले इन दोनों का हम शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक से कर लेते हैं। आठ पंजे यहाँ पे हो जाएगा चालीस और नौ सात तिरसठ। अब इस चालीस का इसमें कर देंगे तो चार का कर लेते हैं, चार तिरी बारह के दो, एक जीरो का बाद में कर देंगे, चार तिरी बारह के दो हासिल का एक, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों इसका। तब इसका आंसर क्या होगा, मैंने आंसर नहीं लिखा है, टू फाइव टू जीरो, यही इसका आंसर होगा दोस्तों। ऑब्जेक्टिव में है, ऑब्जेक्टिव में बता देता हूँ एक बार क्या क्या है।
तो दोस्तों ये हमारा आंसर होगा डी वाला, और मैं लिख नहीं पाया था आंसर। ये हो, ये चारों ऑब्जेक्टिव हैं, दस, सौ, पाँच सौ चार और ये दस पच्चीस, तो हमारा ये वाला मैच कर रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगले के लिए मैं फिर इरेज करता हूँ इसको। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा दसवां, परिमेय संख्याएं, ये परिमेय संख्याएं दी हैं चौदह हज़ार पाँच सौ सतासी और बटे में दी है बारह सौ पचास के बाद शांत होगी, मतलब दशमलव स्थान बताना है कितने दशमलव के बाद शांत होगी, एक के बाद, दो के बाद, तीन के बाद, चार के बाद, पाँच के बाद या छः के बाद। हम देख लेते हैं दोस्तों इसको करके। तो हम ये संख्या ले लेते हैं, क्या है हमारी पाँच सौ सतासी और बारह सौ पचास। अगर दोस्तों मैं इसके एलसीएम लेता हूँ, बारह सौ पचास का हम एलसीएम लेंगे तो दो से काटेंगे, दो इछिंग बारह, दो दूनी चार और दो पंजे दस। अब ये दो से तो कटेगा नहीं, पाँच से काटेंगे, पाँच एकम पाँच, एक दो बारह हो जाएगा तो पाँच दूनी दस, दो बच जाएंगे तो पाँच पच्चीस, फिर पाँच से काटेंगे तो पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, फिर पाँच से और उसके बाद फिर पाँच से, तो कितनी बार कटा हमारा, तो ऊपर का तो हमारा वैसे ही आएगा। अब नीचे क्या है दोस्तों देखो, दो गुणित पाँच की घात चार, ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि पाँच चार बार आया है तो हमने चार की पावर लगा दी। अब दोस्तों जब इसको हम ऐसा लिख सकते हैं तो इसको हम ऐसा कर लेते हैं कि एक फाइव इसके साथ कर लेते हैं, one four five eight seven. इससे क्या है हमको डिवाइड में दिक्कत नहीं जाएगी। टू, टू की पावर कितनी है वन, तो अपन फाइव की पावर भी वन यहाँ कॉमन ले लेते हैं, मतलब ए, एक फाइव कम कर दिया और इंटू ये आपस में मल्टीप्लाई में भी है, इंटू फाइव की पावर हो जाएगी थ्री। तब इसको कैसे लिख सकते हैं हम, चौदह पाँच सौ सतासी बटे ये कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस और ये पाँच की घात तीन है, मतलब पाँच गुणित पाँच गुणित पाँच, पाँच पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। अब दोस्तों हम क्या करेंगे कि इसका एक सौ पच्चीस का पहले इसमें भाग देते हैं। तो क्या करेंगे, इसका भाग जब हम देते हैं, इसमें सिर्फ एक सौ पच्चीस का भाग दे रहे हैं हम। जब एक सौ पच्चीस का हम भाग देते हैं तो हमारी संख्या आती है एक सौ सोलह दशमलव छः नौ छः और बटे में कितना बच गया दोस्तों, दस। अब अगर मैं दस का भी भाग देता हूँ तो ये पॉइंट जो है एक डिजिट इधर खिसक जाएगा।
मतलब कि ये हो जाएगा one one point six six nine six. तो कितने हो गए दशमलव के बाद हमारे अंक चार, मतलब दशमलव स्थान बताना है तो इधर से काउंट करते हैं, एक दो तीन चार, तो दशमलव के बाद शांत होगी मतलब चार, चार हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। चार दशमलव स्थान, चार दशमलव स्थान। तो दोस्तों जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें कैसा लगा। Thank you for watching the video.